हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Sachin education hub पर। दोस्तों आज मैं आपको करवाने वाला हूँ HRA के बारे में, मतलब Human Resource Accounting के बारे में। मैं कोई प्रैक्टिकल कंसेप्ट नहीं पकड़ रहा, मैं सिर्फ थ्योरेटिकल कंसेप्ट्स को अंडरस्टैंड करवाने की कोशिश करूँगा कि HRA होता क्या है और इसमें कौन-कौन से मेथड्स, मॉडल्स और why it is important now. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें ज़रूरी जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट पूछी जा सकती हैं, वही मैं आज इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। और ये जो notes हैं दोस्तों, या इसके अलावा कोई भी commerce सब्जेक्ट से notes हैं दोस्तों, वो आपको मेरे telegram चैनल पे मिल जाएंगे। जो चैनल का लिंक है वो आपको मेरी वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। देखिए दोस्तों, हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि HRA है क्या। तो Human Resource Accounting क्या होता है? एक अकाउंटिंग या recognition of the expenses related to employees of the organisation and involves cost related to recruitment, selection, training and hiring. देखो, मेरे पढ़ने का मकसद सिर्फ इतना सा था कि ताकि वो आपको जो मेन लाइन लिखी है वो तो समझ आए ही, लेकिन इसके अलावा इसमें से जो कंसेप्ट्स हैं वो क्या लिखे गए हैं, रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन, ये सारी चीज़ें शायद आपने ऑलरेडी बिजनेस स्टडीज़ में अंडरस्टैंड करी होंगी जब भी आप उन चीज़ों के बारे में देखते हो, या फिर अगर आप सिंपल HRA की बजाय HRM पढ़ते हो, यानी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का कोई सब्जेक्ट पढ़ते हो, तो भी आपको ये सारी चीज़ें उसमें आती हैं कि अगर हमने कोई रिक्रूटमेंट का खर्चा करना है, कोई सिलेक्शन के ऊपर खर्चा करना है, कोई हायरिंग करनी है, कोई ट्रेनिंग करनी है, या फिर इसके अलावा हम कोई भी ऐसे खर्चे कर रहे हैं जो कि किसके रिगार्डिंग है, जो ह्यूमन के रिगार्डिंग है, Human Resource के रिगार्डिंग है, वो सारी की सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी। ठीक है, यानी उनका रिकॉर्ड तैयार करना, उनकी अकाउंटिंग करना, उनके एक्सपेंसेस को रिकॉग्नाइज करना is come under the HRA। ठीक है, ये तो मैंने बता दिया क्या होता है। अब इसमें मेन चीज़ आती है कि क्यों बन, क्यों हमने HRA करना है, यानी इसका मेन पर्पस क्या है। तो पर्पस इसमें सबसे पहले जो चीज़ है वही है जो मैंने ऊपर कवर अप करी कि हम HRA के ऊपर, मतलब एचआर के ऊपर कितना कॉस्ट, मतलब कितनी कॉस्ट लग रही है उसको मेज़र कर सकते हैं। मतलब एक ह्यूमन के रिक्रूटमेंट, सिलेक्शन या हायरिंग के ऊपर कितना खर्चा लग रहा है उसे आसानी से मेज़र किया जा सकता है। इसके अलावा हम एक प्रॉपर प्लान या बजट को तैयार कर सकते हैं अपने ट्रेनिंग पर्पस के लिए कि हमने अगर ट्रेनिंग करवानी है किसी की, या सिलेक्शन के बाद जो ट्रेनिंग पर्पस है उस पर्पस के लिए क्या हमने जो बजट, मतलब क्या क्या हम अपना बजट रखें, क्या हम प्लानिंग तैयार करें, उस चीज़ को भी हम किसकी वजह से कर सकते हैं, HRA का मतलब करने का मेन मकसद यही होता है कि हम बजट आसानी से बना सकें अपना।
इसके अलावा हम जितने भी रिसोर्सेज को यूज़ कर रहे हैं बीच में, उनको भी इफ़ेक्टिवली यूज़ किया जाए, जैसे कि मशीन वगैरह जो HRA मतलब एच आर इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी ह्यूमंस जो हैं या Human Resource के ज़रिए हम बाकी चीज़ों की रिसोर्सेज का इस्तेमाल जो कर रहे हैं उनको बेटरली यूटिलाइज़ करवाना, ये भी इसके अंदर आता है। इसके अलावा जो HRA हम करते हैं, यानी Human Resource की अकाउंटिंग जब हम करते हैं, तो इसका मेन मकसद यही होता है कि Human Resource की वैल्यू और अवेयरनेस को बढ़ाया जाए। वैल्यू और अवेयरनेस को बढ़ाने का मतलब ये होता है कि हमें ये दिखाना है कि हमारे Human Resource कितने अच्छे से काम कर रहे हैं, हम ह्यूमंस को कितनी अच्छे से सिलेक्शंस दे सिलेक्शन कर रहे हैं, ट्रेनिंग दे रहे हैं उसके ऊपर, और ट्रेनिंग के लिए कितना इफ़ेक्टिव मेज़र यूज़ किए जा रहे हैं, कितनी इफ़ेक्टिव टेक्निक्स यूज़ की जा रही हैं, ये हम दिखाना चाहते हैं with the help of HRA. इसके अलावा हम अगर बात करें, आगे आपके सामने पॉइंट्स आपके सामने लिखे हुए हैं, तो अगर मैं आपको बताऊं लिखा हुआ है efficient and better human planning, तो ये समझना बहुत आसान है, ठीक है, कि हम अपनी प्लानिंग को आसानी से कर सकते हैं with the help of HRA, क्योंकि मेरे पास अगर रिकॉर्ड होगा तो रिकॉर्ड की वजह से मैं क्या करूँगा, आने वाली प्लानिंग को आसानी से कर लूँगा, आने वाली प्लानिंग के लिए अच्छे से प्लान और मतलब जितनी चीज़ें हैं चाहिए मुझे वो अंडरस्टैंड करवा लूँगा, ठीक है। या फिर आप कह लो कि इसकी वजह से, यानी HRA की वजह से हम क्या कर सकते हैं, हम हर एक चीज़ के ऊपर जो हम मतलब मेन मेन चीज़ें कर रहे हैं उसके कॉस्ट को तो इंकर कर, डिटरमाइन कर ही लेंगे कि एक्चुअली क्या लगने वाली है। लेकिन इसके अलावा जो टॉप मैनेजमेंट है वो अपने आप को अच्छे से एनालाइज करवा सकता है इस चीज़ में कि जो भी हम कर रहे हैं या जो भी हमारा प्लान था पूरे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर किसी चीज़ को इम्प्लीमेंट करने का, वो कितने अच्छे से इफ़ेक्टिव हो रहा है, मतलब कितने अच्छे से इम्प्लीमेंट हो रहा है, या फिर अगर हमने कोई सिलेक्शन करवाई है, उसके ऊपर ट्रेनिंग करवाई थी, तो उसके ऊपर अभी कितना खर्चा लगा है, तो आने वाले टाइम पीरियड में हमें कितना उसके ऊपर रखना है, मतलब कितना उसके ऊपर प्लानिंग करके उसे कम करना है, या उसके ऊपर हम कितना बेनिफिट कमा सकते हैं आने वाले टाइम पीरियड में, ये सभी चीज़ें किसकी वजह से हो सकती हैं, HRA की वजह से हो सकती है। मैंने मैक्सिममली इसमें नीड भी पूरी कर दी है इसकी, लेकिन उसको फिर भी हम डिफ़ाइन करेंगे आगे। लेकिन इसमें जो मेन टॉपिक्स हैं ना HRA के अंदर, वो यही हैं कि इसके मेथड्स और इसके मॉडल्स कौन-कौन से होते हैं। तो मेथड में अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला मेथड इसका आता है कॉस्ट अप्रोच मेथड। पूरे ऊपर अभी हमने एक बात को, यानी एक कॉमन वर्ड ज़रूर पढ़ा, cost, cost and cost. Why? Because जिस सारी चीज़ें कॉस्ट के रिगार्डिंग ही काम करती हैं कि हम आसानी से पता कर सकते हैं कि हमारे रिक्रूटमेंट, हमारी ट्रेनिंग के ऊपर कितना खर्चा लग रहा है, कितनी कॉस्ट लग रही है। तो इसलिए हमने एक मेथड बना लिया, कॉस्ट अप्रोच मेथड।
जिसमें फर्दर टू मेथड्स कन्वर्ट हो जाते हैं, जैसे कि एक्वाजिशन कॉस्ट मेथड और replacement cost method. In the acquisition cost method क्या होता है, अगर हम बात करें जो एक्वाजिशन कॉस्ट ऑफ मेथड होती है वो ये ध्यान में रखती है कि हम कितने कॉस्ट को अच्छे से कैपिटलाइज कर सकते हैं, यानी अमोर्टाइज कर सकते हैं, या फिर हम कर लें कि कितनी चीज़ों को हम पी एंड एल में लेकर जा सकते हैं और कितनी चीज़ों को हम अच्छे से कैपिटलाइज कर सकते हैं। इन चीज़ों के बारे में जो मेथड आता है वही मेथड होता है एक्वाजिशन के रिगार्डिंग। ठीक, अगर मैं क्लियरली एक्सप्लेन करने के बारे में कहूँ ना तो इसका मतलब यही है कि कैसे हम अपनी कॉस्ट को कैपिटलाइज कर सकते हैं और कैसे अमोर्टाइज करने के बाद उसे हम पी एंड एल में डाल सकते हैं। ठीक है, यानी ये दोनों चीज़ों के बारे में अंडरस्टैंड करवाना जो मेथड इसमें हेल्पफुल है वो कौन सा है, एक्वाजिशन कॉस्ट मेथड। लेकिन अगर हम बात अगर इसे थोड़ी सी आ, ये करना चाहें कि अगर हम डायरेक्ट कॉस्ट की बजाय रिप्लेसमेंट कॉस्ट को ध्यान में रखें, यानी अगर हम ये देखें कि हमारे एचआर को अगर हम रिटायर करने की बजाय, मतलब अगर वो रिटायर हो जाएंगे तो उसके बाद ही हम ये पता करेंगे कि उसकी अमाउंट कितनी अमोर्टाइज हो रही है। ऊपर तो ये केस था एक्वाजिशन का, लेकिन अब हम ये कहने की कोशिश कर रहे हैं अगर हम उन्हें रिप्लेस करते हैं तो क्या फ़ायदा है, तो उस मेथड को हम इस्तेमाल करेंगे जो रिप्लेसमेंट मेथड कहलाता है। यानी अगर हम बात करें कि अगर हम उन्हें रिप्लेस करना चाहते हैं तो रिप्लेस के ऊपर जो कॉस्ट लग रही है उसको अंडरस्टैंड करना किसके अंदर आता है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट मेथड के अंदर। और उसमें कितनी कॉस्ट लग रही है, उसमें कितना बेनिफिट हो रहा है, उसमें कितना नुकसान हो सकता है, या फिर अगर हम अदर अदर अनदर अपॉइंटमेंट कर रहे हैं तो उसमें क्या फ़र्क आ रहा है। ये सारा मेथड कौन सा है, रिप्लेसमेंट कॉस्ट मेथड। जबकि रिटायरमेंट के बाद अगर हम कोई बात कर रहे हैं तो वो कौन सा मेथड इस्तेमाल हो सकता है, या रिटायरमेंट पर्पज़ के लिए कौन सा मेथड इस्तेमाल हो सकता है, एक्वाजिशन कॉस्ट मेथड। ठीक है जी। दूसरा मेथड था हमारे पास वैल्यू अप्रोच मेथड। इसमें फर्दर अगेन टू पार्ट्स आते हैं, दो मेथड आ जाते हैं, सॉरी तीन मेथड आ जाते हैं, जिसमें प्रेजेंट वैल्यू मेथड है, जिसे मैं ना भी एक्सप्लेन करूँ तो बहुत आसान लगेगा आपको, क्योंकि आपने बहुत बार अगर यहाँ तक पहुँचे तो इस चीज़ को अंडरस्टैंड करके ही आए होगे। लेकिन फिर भी मैं आपको एक थोड़ा सा बता देता हूँ कि प्रेजेंट वैल्यू मेथड क्या है, कि जो चीज़ हमने उस समय इस्तेमाल, मतलब आज के टाइम में अगर मैं किसी चीज़ को इस्तेमाल कर रहा हूँ तो आने वाले टाइम में उसकी क्या वैल्यू बन सकती है, या फिर अगर मैं आज कोई इस्तेमाल करूँगा चीज़, मतलब सिंपल सी बात है कि प्रेजेंट वैल्यू को जानना कि मेरी चीज़ के बारे में जो मेरी वैल्यू आज बन रही है वो आने वाले समय में क्या होगी, या जो आने वाले समय में मुझे नज़र आ रहा है बेनिफिट उसकी वैल्यू आज के टाइम में कितनी है। इन सब चीज़ों के बारे में जानना शायद आपको टाइम वैल्यू ऑफ मनी याद आ रहा होगा, तो उसमें ये सारी चीज़ें एक्सप्लेन करी जाती हैं। ठीक है। दूसरा आता है value to the organisation method.
ये क्या मेथड है, ये कैसे HRA में काम आता है कि अगर मैं बात करूं तो ये सबसे ज़्यादा जो मेथड है ना, ये फोकस करता है एम्प्लॉयज़ के प्रॉफिट के ऊपर। यानी हम ये देखना चाहते हैं कि एम्प्लॉयज़ की वैल्यू कितनी है हमारे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, कि एम्प्लॉय में अगर हम कोई खर्चा कर रहे हैं, अगर वो कोई प्रीमियम का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उनको कितना प्रॉफिट मिल रहा है, कितने प्रॉफिट से हम उन्हें फ़ायदा दे सकते हैं, या फिर उनकी वैल्यू कितने प्रॉफिट तक सीमित है। उनकी वैल्यू के बारे में अंडरस्टैंड करना। Value to the organisation method मतलब वो कितनी वैल्यू दे रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन को और हम उन्हें कितना प्रॉफिट दे रहे हैं, यानी profit and value of the organisation to be interrelated with each other in this method. ठीक है जी, ये मेन चीज़ें इसमें कही गई हैं कि उनकी वैल्यू एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर कितनी बन सकती है एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए। ठीक है, नेक्स्ट आता है एक्सपेंस जो हम कर रहे हैं उनके रिगार्डिंग एक मेथड क्रिएट कर दिया HRA ने। मतलब HRA के अंदर अगर हम एक और मेथड करें कैलकुलेशन का तो वो क्या है, एक्सपेंस मॉडल मेथड की जितने भी हम एक्सपेंस कर रहे हैं, यानी अगर मैंने रिक्रूटमेंट कर भी दी है तो रिक्रूटमेंट के फर्दर एक्सपेंसेस क्या लग रहे हैं। यानी अगर मैंने किसी की रिक्रूटमेंट करी तो उसके ऊपर मेडिकल खर्चा लगा, यानी उसके ऊपर ट्रेनिंग का अलग से खर्चा लगा, तो कुछ भी कह लो रिक्रूटमेंट के बाद का जो खर्चा है, खर्चे जितने भी लग रहे हैं तो वो किसके अंदर है, वो कॉस्ट तो अलग चीज़ है, लेकिन उसके ऊपर फर्दर जो खर्चे लग रहे हैं किसी चीज़ के एप्लीकेशन फॉर्म के या फिर किसी चीज़ को और भी कह लो, ऐसे बहुत से छोटे मोटे खर्चे होते हैं बिजनेस के अंदर जो सिलेक्शन पर्पज़ के लिए लगते हैं, टेस्ट करवाने हैं उसके रिगार्डिंग, वो सारी चीज़ें किस में आती हैं, एक्सपेंस मॉडल के अंदर। ठीक है, इन शॉर्ट सिंपल सी बात है कि क्या जो भी खर्चे किए जा रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन उससे सेटिस्फाई है कि नहीं, ये वो मेथड मतलब ये मेथड काम में आता है इस केस को जानने के लिए। ठीक है, now come under the models. Models क्या कहते हैं या फिर HRA के अंदर कौन कौन से मॉडल्स आते हैं, तो सबसे पहला है the Lev and Schawartz model. Schawartz model, what is this? ये है, ये मॉडल जो है ना, मतलब फ्यूचर बेनिफिट के, मतलब फ्यूचर बेनिफिट जो होने वाले हैं उनकी प्रेजेंट वैल्यू क्या होगी उसके ऊपर फोकस करता है। यानी अगर मैं ये बात करूं तो लिखा क्या है, the present value of the future benefit to the employees. वही मैंने अभी बात करी कि जो भी हम बेनिफिट्स फ्यूचर में दे रहे हैं, मतलब फ्यूचर पर्पस के लिए दे रहे हैं एम्प्लॉयज़ को, उसका हमें आज क्या फ़ायदा होने वाला है उसके बारे में जानना ये मॉडल हमें बताता है। फोकस क्या करता है इनकी कुछ एग्जाम्पशंस के बेस के ऊपर, तो ये देखता है कि अगर हम ऐसा कुछ कर रहे हैं, ये जो मॉडल है अगर उनकी प्रेजेंट वैल्यू को जान रहा है तो उस केस में हम क्या करते हैं कि उनकी एज और स्किल और एक्सपीरियंस है उनके बेस पे किया जाता है ये सब कुछ। कि एम्प्लॉयज़ में अगर हम बात करें तो फ्यूचर बेनिफिट्स के आज क्या बेनिफिट होने वाले हैं, यानी आज क्या वैल्यू निकलने वाली है, उसको जानने के लिए ये क्या करते हैं, उनको डिवाइड कर देते हैं एज, उनकी स्किल्स के अकॉर्डिंग, उनके एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग। ठीक है, इस चीज़ को करने के लिए ये मॉडल किसके ऊपर फोकस करता है या ज़्यादातर किस चीज़ के ऊपर फोकस करने को कहता है? Average annual income, average annual earnings के ऊपर according to the age group, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि जो भी अर्निंग्स हैं, मतलब जितनी भी अर्निंग्स हैं रिटायरमेंट के ऊपर, उन्हें भी जान लिया जाए ताकि जो रिप्लेसमेंट और रिटायरमेंट कॉस्ट है उन्हें अलग कर दिया जाए, ठीक है। इसके अलावा कोई भी मैथ, जो मेथड है वो मतलब जो लेव एंड स्क्वेवर्ड्स मेथड है वो किसके ऊपर फोकस कर रहा है? सैलरी और वेजेस के ऊपर। यानी ये एम्प्लॉयज़ के ऊपर ध्यान दे रहा है ज़्यादा मॉडल कि एम्प्लॉयज़ में कितना रिटायरमेंट बेनिफिट है, एम्प्लॉयज़ को कितना प्रॉफिट दिया जा रहा है, एम्प्लॉयज़ को कितनी सैलरी दी जा रही है, एम्प्लॉयज़ को कितने वेजेस मिल रहे हैं, उनके एवरेज एनुअल प्रॉफिट्स कितने मिल रहे हैं उनको। तो इन सभी चीज़ों के ऊपर फोकस कौन कर रहा है? लेवर एंड लेव एंड स्केवर्ड्स मॉडल। या फिर आप कह लो कि ये जो मॉडल है ना, ये फोकस सारी चीज़ों के ऊपर तो कर रहा है, लेकिन एक चीज़ को इग्नोर भी कर रहा है। कौन सी? The possibility of employees leaving और अदर पॉसिबिलिटीज़। कि पॉसिबिलिटी हो सकती है कि एम्प्लॉयज़ लीव कर जाएं, उस चीज़ को इग्नोर कर रहा है। ये सारी चीज़ें मतलब ये फ्यूचर बेनिफिट्स उनसे लेने की कोशिश कर रहा है और उनकी प्रेजेंट वैल्यू जानने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये ध्यान में नहीं रख रहा कि उनकी पॉसिबिलिटी क्या है एम्प्लॉयज़ मतलब लीव करने की। तो लीव पॉसिबिलिटी को उन्होंने क्या कर दिया है? इग्नोर कर दिया है इस केस में। ये इनका मेन है एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट जानने के लिए, ठीक है। ये एक मॉडल था, लेकिन दूसरा मॉडल अब इसके थोड़ा सा अलग, थोड़ा सा अलग से काम करने वाला है। वो क्या देखता है कि हमने प्रेजेंट वैल्यू तो देखनी ही है। वो कौन सा मॉडल है? Eric Flamholtz model. Eric Flamholtz model ये क्या कहता है? ये देखता है कि प्रेजेंट मॉडल के ऊपर तो हम ध्यान देंगे ही, मतलब जो सिमिलरिटी है वो तो है ही, लेकिन हमने इसमें लीविंग फैक्टर नहीं करना, मतलब लीविंग फैक्टर नहीं छोड़ना, लीविंग भी देखनी है, कोई रिटायरमेंट अगर हो रही है उस केस में भी देखना है। देखो उसमें मैंने एक वर्ड कहा था रिटायरमेंट बेनिफिट्स को देखना, सिर्फ बेनिफिट्स देखे जाते हैं, जबकि उसमें ये नहीं देखा जाता कि अगर हम रिटायरमेंट कर दें तो क्या होगा जल्दी। तो इन शॉर्ट अगर मैं कहूँ तो उसमें हम क्या क्या इग्नोर कर रहे थे, लीव कितनी मिल सकती है, यानी लीव फैक्टर क्या है, कोई वॉल्यूंटरी रिटायरमेंट है उनको नहीं देखा जाता था, कोई रिट्रेंचमेंट या डेथ ऑफ एम्प्लॉयज़ है उनको इग्नोर कर दिया जाता था। तो उन चीज़ों की देख ची-, उन चीज़ों के अलट जो मॉडल आया वो क्या आया, एरिक, एरिक फ्लैमहोल्ट्स मॉडल। इसमें क्या क्या चीज़ें देखी जाती थी? इसमें देखा जाता था कि वर्किंग पीरियड क्या है एम्प्लॉयज़ का, पहले नंबर पे। दूसरे पीरियड में ये देखा जाता था कि जो पीरियड है वो लीव का भी कितना दिया गया है, मतलब लीव पीरियड भी देखा जाता था, जो मैंने ऊपर भी बताया।
इसके अलावा ये भी देखा जाता था कि वैल्यू टू द ऑर्गेनाइजेशन क्या है। वो वैल्यू ऑर्गेनाइजेशन मेथड के थ्रू हमें ये देख लेते थे कि ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यू कितनी है, ऑर्गेनाइ मतलब सॉरी एम्प्लॉयज़ की वैल्यू कितनी है एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो ये भी ध्यान में रखा जाता था ताकि हम रिटायरमेंट के टाइम पे उनको अच्छे से जान सकें कि उन्होंने कितना ऑर्गेनाइजेशन को वैल्यू दी है। अब जैसे नेक्स्ट क्या है, applying the present value method and considering the above fact, ये हमने ऑलरेडी देख चुका है तो इसलिए इसमें ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। हमें पता है कि प्रेजेंट वैल्यू तो ये देखेगा ही, लेकिन इतना सारी चीज़ों को देखने के बाद हमने ये तो देख लिया कि एम्प्लॉयज़ के बारे में हमने प्रेजेंट वैल्यू मेथड के थ्रू सब कुछ देख लिया, लेकिन अगर हम प्रेजेंट वैल्यू से हट के थोड़ा सा जाएँ तो, तो उसके रिगार्डिंग उन्होंने कोई और मॉडल्स भी निकाल दिए। वो मॉडल्स क्या थे? मोर्स मॉडल। मोर्स मॉडल क्या कहता है कि जो ग्रॉस वैल्यू ऑफ सर्विसेज हैं, जो भी हम एम्प्लॉयज़ को दे रहे हैं, उसको पहले देखो। ग्रॉस वैल्यू ऑफ सर्विसेज का मतलब क्या है कि जितनी भी ग्रॉस वैल्यू, मतलब जो भी हम दे रहे हैं उनकी ग्रॉस वैल्यू क्या बनेगी, मतलब जो भी जैसे कमीशन दिया, कोई सैलरी दी, कोई वेजेस दी, उनकी ग्रॉस रिसिप्ट के बारे में जानो, उनकी ग्रॉस वैल्यू के बारे में जानो, उसके बाद ही ये सारी चीज़ें करो। यानी अगर मैं कहूँ तो ये मॉडल सबके ऊपर ध्यान देने की बजाय ये किस चीज़ों के ऊपर ध्यान देता है कि जो भी हमने उनको बेनिफिट दिया रिटायरमेंट के केस में, कोई ग्रेचुटी के केस में, या फिर कोई लीव एनकैशमेंट हुई है, ये सारी चीज़ों को ऐड आउट कर दो और ऐड आउट करने के बाद इनके ऊपर डिस्काउंटेड फैक्टर निकालो कि इनकी वैल्यू अगर हम आज के टाइम में निकालें, प्रेजेंट वैल्यू निकालें, तो डिस्काउंटेड वे में ये ऑर्गेनाइजेशन को कितना बेनिफिट दे सकती हैं। ये मॉडल इस चीज़ के ऊपर फोकस करता है, राइट राइट। चलिए लिंकड मॉडल। अब ये लिंकड मॉडल बहुत छोटा सा मॉडल है, कोई इसमें ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा मॉडल है जो नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स को ध्यान में रखता है। सिंपल सा मॉडल है जो नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स को ध्यान में रखता है। अगर आप चाहो तो इसके एक्सप्लेनेशन अगर आपको ज़्यादा देनी हो तो आप नॉन मॉनेटरी फैक्टर्स को आगे एक्सप्लेन कर सकते हो इसके मॉडल के रिगार्डिंग, कि जो नॉन मॉनेटरी फैक्टर है अगर जॉब सेटिस्फेक्शन के बेस पे देखें तो ये ध्यान में देता है कि जॉब सेटिस्फेक्शन एम्प्लॉयज़ को कितनी हुई थी, कितने कितने फैक्टर में वो परेशानी फील कर रहे थे, कोई प्रोडक्टिविटी है उस केस में उन्होंने कितना अपना मतलब वैल्यू दी, कितनी उन्होंने मतलब योगदान दिया, ये सारी चीज़ों को देखना। और इसके अलावा भी कई जैसे जॉब एनरिचमेंट है वो कितना जॉब में अपना मतलब रोल दिखा रहा है उस चीज़ के रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो हम एक्सप्लेन कर भी सकते हैं। अदरवाइज़ हमने मेन चीज़ क्या देनी है कि जो लिंकड मॉडल है वो सिर्फ नॉन मॉनेटरी बेनिफिट्स के ऊपर ध्यान दे रहा है, ना कि मॉनेटरी बेनिफिट्स के ऊपर। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्या आता है, ऑर्गन मॉडल। ये क्या कहता है organs model, net benefits from each employee are calculated. जितने भी बेनिफिट्स एम्प्लॉयज़ के रिगार्डिंग हैं वो सारे के सारे इसमें ले लिए जाते हैं, वेदर वो मॉनेटरी, वेदर वो नॉन मॉनेटरी, वेदर वो किसी भी और चीज़ से समथिंग रिलेटेड हैं, उन सबको हमने बीच में ले लेना है।
और वो बेनिफिट्स कितने पीरियड के लिए मिले, कितने पीरियड की वर्किंग के लिए मिले, कितने पीरियड ऑफ वर्किंग थे, वो सारी चीज़ें इसमें पहले ऐड आउट करनी है। उसके बाद नेट बेनिफिट्स को कैलकुलेट करने के बाद हमने सारा, अ, जो है इस चीज़ में नज़र डालनी है। यानी ये जो मॉडल है वो पूरे बेनिफिट्स को इंक्लूड कर लेता है, वेदर वो किसी भी टाइम पीरियड के रिगार्डिंग हो, बट होने वर्किंग पीरियड के रिगार्डिंग चाहिए। क्लियर? चलिए, नीड को वैसे मैंने ऑलरेडी वैसे ऊपर डिफाइन करा था, with the help of objective आप उसे क्लियर कर सकते हो, लेकिन अगर आप चाहो, अगर आप चाहो तो क्या कर सकते हो। अब ये नीड फिर भी क्या है, नीड अगर आप पढ़ लो तो बहुत आसान है, कोई मेरे ज़्यादा पढ़ाने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें जो हैं वो सारी की सारी वो क्या है ऊपर कवर अप कर दी गई हैं। इम्पॉर्टेंस या नीड वैसे एक ही चीज़ है, आप इसे साथ में ही कवर अप कर सकते हो, लेकिन इम्पॉर्टेंस फिर भी आप देख सकते हो कि कहाँ पे हो सकती है HRA की, जहाँ पे Human Resource काम में करना, मतलब जहाँ पे Human Resource को कॉस्ट इफेक्टिव मैनर में हमने यूज़ करना हो तब, यानी कॉस्ट ज़्यादातर ध्यान में रखनी हो जब Human Resource के रिगार्डिंग, तब हम इस मेथड को इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर आप कह लो कि जब हमने एम्प्लॉयज़ के रिगार्डिंग प्रमोशन, डिमोशन, ट्रांसफ़र या रिट्रेंचमेंट या फिर वीआरएस स्कीम के ऊपर ध्यान देना हो तब, ठीक है। या फिर आप कह लो किसी बजट को प्रिपेयर करना हो उसके रिगार्डिंग, एम्प्लॉयज़ बजट के रिगार्डिंग, या फिर एम्प्लॉयज़ को, एम्प्लॉयज़ की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करवाना हो तब, ये सारे फैक्टर आपको पढ़ने में काम आ जाएंगे। बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। जो चाहे, जो सारी चीज़ें ऊपर पड़ी हैं सिर्फ आप पढ़ सकते हो, आपको notes Telegram चैनल पे मैंने कहा मिल जाएंगे, तो इसीलिए आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है जी। चलिए अब एक लास्ट टॉपिक रहता है, वो है लिमिटेशंस का। लिमिटेशंस क्या है? There is a no standard procedure. HRA के बारे में हमने पढ़ तो लिया, लेकिन क्या हमें ये पूरा प्रोसीजर पता चल गया कि कब क्या करना है, कब किस मॉडल का इस्तेमाल करना है, कब कौन सा स्टेप बनाना है, ये तो हमें नहीं पता चला, तो इसलिए ये सबसे बड़ी लिमिटेशन है। इसके अलावा हमने जितने भी, अ, वैल्यूएशन मॉडल्स को पढ़ा, या फिर कह लो जितने भी मॉडल्स हमने पढ़े, वो सारे के सारे मॉडल्स किस बेस के ऊपर हैं? सिर्फ अजम्पशन के ऊपर, जिसके लिए हम एजम्पशन के बेस के ऊपर कोई राइट डिसीज़न नहीं ले सकते, तो जो भी हम प्लान बनाएंगे वो राइटली नहीं हो सकता कई बार, यानी जो भी डिसीज़न लेंगे वो सही बार राइट नहीं हो सकता। इसलिए प्रॉब्लम ये खड़ी रहती है हमेशा कि क्या वो डिसीज़न जो लिया गया है वो काम में आएगा भी कि नहीं। The life of a working can not be adequate estimated due to certain factors. मैं इसलिए थोड़ा सा पढ़ रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा सा पता चल जाए कि इन शॉर्ट इसमें क्या कहा गया है कि जितनी भी हम वैल्यू निकालते हैं या कैलकुलेशन करते हैं या जो एस्टिमेशन लगाते हैं वो रियलिस्टिक नहीं हो सकता, क्योंकि सारी चीज़ें तो हम अंदाज़ों से कर रहे हैं, एजम्पशन के बेस पे कर रहे हैं, इसीलिए नहीं हो सकता ये सारी चीज़ों का आंसर सही हो।
ठीक है। फिर डिफरेंट मेथड यूज़ करोगे तो कौन सा मेथड कब यूज़ करोगे, इसके रिगार्डिंग प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है, क्योंकि ज़्यादा मेथड के होने के रिगार्डिंग और सिमिलैरिटी इन द मेथड होने के रिगार्डिंग हमें नहीं पता चलता कि कौन सा मेथड ज़्यादा इफेक्टिव हमें काम में देगा। ठीक है, तो इन चीज़ों के रिगार्डिंग भी काम चलता नहीं है। और जबकि एक मेथड है जिसमें हम एम्प्लॉय के टर्नओवर को भी इग्नोर कर रहे हैं, तो इसीलिए कहीं ना कहीं यह भी एक लिमिटेशन है कि कई कई ऐसे मेथड्स हमें नज़र आ जाते हैं जिसमें अगर हम Human Resource के रिगार्डिंग एम्प्लॉय टर्नओवर इंक्लूड ना करें तो वैल्यूएशन प्रॉपर नहीं रहती। ठीक है, तो इसीलिए HRA के ऊपर कई लिमिटेशंस भी खड़ी हो जाती हैं। आई होप आपको बहुत अंडरस्टैंड हो गया होगा अच्छे से। कोई एक्सप्लेनेशन बनानी आपके लिए अब आसान है, लेकिन अगर आपको चाहिए फिर भी तो आप मेरे telegram चैनल पे ले सकते हैं, notes आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो बस आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है। HRA इस पूरी वीडियो में मैंने अच्छे से कंप्लीट कर दिया। होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। बस आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you very much, have a nice day.